अभी के टाइम में अगर आप मार्केट में जाएं स्मार्टफोन खरीदने के लिए, चाहे ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो, तो वहाँ पे अलग-अलग तरह के मेगापिक्सल के कैमरा मिल जाते हैं, जैसे 48 मेगापिक्सल, 64 मेगापिक्सल, 108 मेगापिक्सल, 200 मेगापिक्सल। बट आज इस वीडियो में बात करेंगे कि उस मेगापिक्सल के साथ-साथ aperture क्या होता है, क्योंकि आप लोगों ने सुना होगा कि 48 मेगापिक्सल के साथ 2.8 का aperture या 64 मेगापिक्सल के साथ 2.9 aperture, इस तरीके सुनते होंगे। तो आज हम आप लोग को बताएंगे कि कैमरा aperture होता क्या है, उसका काम क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे aperture मतलब होता क्या है। तो कैमरा में aperture का मतलब होता है छेद या होल कह सकते हैं। तो देखिए, यह मेरा स्मार्टफोन है और मॉडल है सैमसंग का ए फिफ्टी टू एस। तो बैक कैमरे से मैं दिखा रहा हूँ इसमें aperture है क्या, मतलब जो छेद है वो कहाँ है, कौन है। तो देखिए थोड़ा सा हम जूम करते हैं, थोड़ा ब्लर हो गया है तो जूम करते हैं। तो ध्यान से देखिए, यहाँ पे आप लोग को देखने के लिए मिल जाएगा कि जो पानी जैसा यानी छोटा सा छेद है वही होता है aperture, उसी को कहते हैं हम कैमरा aperture. Aperture जो है यानी छेद जो है कैमरा में काम क्या करता है, तो अगर ये छेद साइज में बड़ा होगा तो आपका फोटो नाइट मोड में या जहाँ पे लाइट कंडीशन ठीक नहीं होगा वहाँ पे अच्छा आएगा, ठीक है। और अगर यह जो छेद है वो छोटा रहेगा आकार में तो आपका समझ सकते हैं कि लाइट अंदर सेंसर पे ज़्यादा जाएगा नहीं, तो आपका फोटो उतना सही आएगा नहीं। और इसमें सबसे बड़ा कंफ्यूजन क्या है, आप लोग ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं एफ टू पॉइंट एट, यानी एफ मतलब होता है फोकल लेंथ। तो जब भी aperture की बात की जाएगी तो उसे एफ से प्रदर्शित करेंगे। तो यहाँ पे स्क्रीन पे देख रहे हैं 2.8, एक कैमरा का सेंसर मैं दिखा रहा हूँ, इसमें जो छेद है वो बड़ा है। अब एक लास्ट में देखिएगा कि एफ सिक्सटीन यानी 16 है, इसका जो कैमरा है इसका जो छेद है वो छोटा होगा। तो कहने का मतलब यह है कि जब किसी कैमरा का aperture जो है यानी छेद है वह नंबर वाइज कम रहेगा तो उसका छेद जो है बड़ा रहेगा, और यदि किसी कैमरा का जो साइज है नंबर वाइज बड़ा रहेगा तो उस कैमरा का छेद जो है वो छोटा होगा। समझ रहे हैं, यानी यहाँ पे उल्टा है। ऐसा नहीं कि अगर हम 15 का है तो 15 मतलब बड़ा छेद होगा, ऐसा नहीं है, वो और छोटा होता चला जाता है। तो ये बात आप लोग को ध्यान में रखना है। और यह aperture जो है सभी कैमरा में होते हैं। अब जितना बेटर यानी जितना कम नंबर वाइज aperture रहेगा, छेद उतना ही बड़ा रहेगा और अच्छा खासा फोटो आ जाता है। तो I hope आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा, और कोई भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।